हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब? मैं अच्छी हूँ और फ्रेंड मैं रेडी हो चुकी हूँ कहीं जाने के लिए। आप लोग देख सकते हो, ये देखो, और मैंने साड़ी पहन ली है और आज हम लोग कहीं घूमने के लिए जा रहे हैं और मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं। जगह का नाम नहीं बताऊँगी आपको, वहाँ जाके आपको मैं जगह दिखा दूँगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ ब्लॉग में। तो चलिए आइए चलते हैं। और फ्रेंड हम लोग पहुँच गए रामबन। आप लोग देख सकते हो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है और हम दोनों आए हैं। हेलो, तो अभी थोड़ा सा बैठे हुए हैं, फिर आपको नज़ारा दिखाते हैं रामबन। और फ्रेंड ये देखिए, इसके अंदर गार्डन है और ये चारों तरफ देख सकते हो कितनी सुंदर सफाई है।
जाने नहीं दिया जाता।
मैं आपको अंदर से, बाड़े के अंदर से हाथ डाल के दिखाती हूँ। ये देख सकते हो, ये रेलिंग लगी हुई है।
रेलिंग।
हाँ, क्योंकि हम जो सतना वासी हैं बहुत ही बंदर किस्म के इंसान हैं, इसलिए यहाँ पे ये लगा दिया गया ताकि हम लोग अंदर ना घुस सकें। और ये देखिए कितना सुंदर यहाँ पे गार्डन बना हुआ है, एकदम साफ और सुथरा। अगर ये खुला होता तो आप लोग सोच नहीं सकते हो हम सतना वासी कितना ज़्यादा बंदर किस्म के इंसान हैं, यहाँ पे तहलका मचा देते। ये देखिए फुव्वारे लगे हुए हैं, देख सकते हो। वाह। हम्म?
यहाँ पे शिव जी, पार्वती जी और गणेश जी, कार्तिकेय जी और ब्रह्मा जी और हनुमान जी की मूर्तियाँ स्थापित हैं फ्रेंड, देख सकते हो। और ये देखिए फ्रेंड, फ़ोटो के साथ साथ चौपाई के साथ साथ भगवान की पूरी हिस्ट्री यहाँ पे बताई गई है। और यहाँ पे आप चारों तरफ आप देख सकते हो, मतलब पूरी हिस्ट्री यहाँ पे लिखी हुई है चौपाई के साथ साथ। जब आप आओगे देखोगे बहुत ही प्यारा लगेगा फ्रेंड। एक बार ज़रूर आइएगा हमारे सतना रामबन में घूमने के लिए।
तो भीड़ नहीं है फ्रेंड, और जब कोई त्यौहार आता है तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे भीड़ होती है, जैसे नया साल में और और भी बहुत सारे त्यौहार हैं। यहाँ पे मेला लगता है और काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है, काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं यहाँ पे घूमने और खूबसूरती देखने यहाँ की।
ये देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे फ़ोटो लोगे ना तो बहुत खूबसूरत आएगी। ये ब्रिज है, ब्रिज के ऊपर खड़े होके फ़ोटो लोगे तो बहुत खूबसूरत आएगी। और यहाँ पे सफाई भी है, देख सकते हो। ये है पानी और यहाँ पे इधर से खड़े होकर और इस ब्रिज की फ़ोटो लोगे तो अच्छी आएगी।
और ये देखिए यहाँ पे एक गुफा बनाई गई है जो पत्थरों की है और ये मंदिर भी है यहाँ पे। और ये पीपल का पेड़ काफ़ी पुराना है, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे ऋषि की मूर्तियाँ रखी हुई हैं जो तपस्या कर रहे हैं। इनका तो ताला लगा हुआ है फ्रेंड, यहाँ से देख सकते हो। और इनको दिखाती हूँ, ये ये देखिए यहाँ पे मूर्तियाँ रखी हुई हैं जो ऋषि जी की हैं और तपस्या कर रहे हैं, देख सकते हो। काफ़ी पुराना है ये सब। और यहाँ पे बजरंग बली जी स्थापित हैं, काफ़ी बड़े हैं ये। और ये देखिए आपको दूर से ही दिख रहे होंगे बजरंग बली जी की मूर्तियाँ। और यहाँ पे हम लोग फेरा लगा रहे हैं, पंडित जी ने बोला फेरा लगा लो। और पंडित जी हमें रक्षा सूत्र भी बांधे हैं। और आप भी आइएगा, दर्शन ज़रूर कीजिएगा हनुमान जी की।
क्या खा रहे हैं अकेले अकेले? नारियल?
हनुमान जी को प्रसाद है।
हनुमान जी का प्रसाद है।
पावर आ जाएगी मेरे।
अरे वाह,
तुम क्या खा रही हो?
मैं भी पावर ले रही हूँ हनुमान जी का प्रसाद खा के।
हम्म? क्या करोगी पावर का? हम्म?
ओ गिर गया तुम्हारे कहते ही। पावर का बहुत कुछ करूँगी और क्या।
मेरे पर इस्तेमाल करोगी क्या?
ना ना ना, तुमसे तो ऐसे ही लड़ाई होती है मेरी।
हम्म।
हम्म, बाइसेप्स भगवान ने दे दिया क्या मेरी?
हम्म।
हैं? बहुत टेस्टी प्रसाद।
और फ्रेंड मैं सोच रही थी यहाँ पे कुछ याद के तौर पे ख़रीद लूँ, तो मुझे एक ब्रेसलेट पसंद आया जो मैं डिसाइड नहीं कर पा रही थी कौन सा लूँ, तो ये रेड या ब्लैक। तो इन्होंने बोला ब्लैक ले लो रितु, बहुत अच्छा लग रहा है, तो मैंने ब्लैक ले लिया। और भैया बोल रहे थे अंदर और ब्रेसलेट लगे हुए हैं और आप जाके देख सकते हो। तो मैं गई अंदर देखने और देख सकते हो, भैया ने बोला आराम से बैठ के देख लो, तो मैं बैठ गई। <laughs> देख सकते हो आप। <laughs> तो <laughs> मैं देखी सामान और नहीं, उन्होंने मुझे फिर कड़ा दिखाने लगे तो मुझे नहीं पसंद आया। तो मैंने फिर बोला रहन दीजिए, मुझे ब्रेसलेट ही चाहिए था, जो मुझे पसंद आया मैं ले ली।
ये देख सकते हो, ये शिव तालाब है, इसके अंदर तालाब है। आप लोग देखो, मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। यहाँ से गेट नहीं खुला और वहाँ भी एक छोटा सा गेट है और यहाँ से एक छोटा गेट है, यहाँ से जाते हैं सब लोग।
और ये देखिए फ्रेंड, हम लोग तालाब के पास आ चुके हैं और वो सफ़ेद कलर का जो आपको मंदिर दिख रहा होगा, तो फ्रेंड वहाँ भी मंदिर है, भगवान जी की मूर्तियाँ स्थापित है, लेकिन फ्रेंड जा नहीं सकते क्योंकि उधर जाने की अभी फैसिलिटी ही नहीं है। पहले थी, अभी नहीं है, पता नहीं क्यों। और यहाँ पे काफ़ी पुरानी मूर्तियाँ रखी हुई हैं और यहाँ पे गार्ड लगे हैं और यहाँ पे किसी को भी नहीं जाने दिया जाता फ्रेंड, और क्योंकि काफ़ी पुरानी मूर्तियाँ हैं। और ये देख सकते हैं, मैं आपको कुछ मूर्तियाँ दिखा सकती हूँ जो बाहर रखी हुई हैं और ताला लगा हुआ है गेट में, तो देख सकते हो बहुत अच्छा है।
ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे पहले पानी भरा रहता था, लेकिन अभी हम लोग गर्मी में आए हैं तो ये सूखा हुआ है। तो गर्मी क्या, नवंबर चल रहा है भाई साहब, हाँ तो हो गए ठंड के मौसम में चलेगा। अभी पानी की कमी है तो इसलिए नहीं चल रहा है, नहीं तो यहाँ पे फुव्वारे लगे रहते थे, बहुत खूबसूरत लगता था। और यहाँ पे पता है लाइट कलरफुल लगी रहती थी। और यहाँ पे जब कोई अतिथि आता है ना तो यहाँ पे रुकता है। ये देख सकते हो अतिथि गृह, देख सकते हो ना कितना खूबसूरत है। भाई साहब हमें भी अंदर जाने दो, हम भी अतिथि हैं, लेकिन नहीं जाने दिया जाएगा। देख सकते हो ना कितना खूबसूरत नज़ारा है, आओगे ना। और देख सकते हो यहाँ पे गार्ड भी लगी हुई है, इसलिए यहाँ पे कोई ऐसा काम ना करना जिससे आपको डंडे पड़े, ठीक है। आना लेकिन अच्छे से आना। और गाइस हमने मैं रामबन घूम लिया है और आप लोग भी हमारे सतना आइएगा तो रामबन ज़रूर आइएगा यहाँ पे घूमने के लिए। और आपको मेरे ब्लॉग में पूरा देखने को मिलेगा, तो मिस मत करिएगा, ठीक है ना। तो अभी हम लोग घर के लिए जा रहे हैं, रास्ते में कुछ खाएंगे, देखते हैं क्या खाते हैं। अभी देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे भीड़ नहीं है गाड़ी लगाने की। अभी कुछ देर बाद जब भी त्यौहार आता है ना तो यहाँ बहुत भीड़ हो जाती है। यहाँ पे बाइक रखती है और यहाँ पे पूरा पूरा बुक रहता है, देख सकते हो। यहाँ पे गाड़ी रखती है, जगह नहीं रहती एक भी, पूरा फुल हो जाता है।
ये मज़बूत कलर।
हो चुके हैं हेलमेट। इसका क्या नाम है यार?
बढ़ाना।
<laughs> बढ़ाना। और अभी मैं रेडी होने बाकी हूँ। कैमरा पकड़ो, मैं मास्क लगा लूँ, फेस फेस कवर कर लूँ। डस्ट है पता है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा डस्ट है। ये गेहूँ लगा है, क्या है ये?
धान है ये।
धान है, धान लगी हुई है, देख सकते हो। और फेस कवर करना बहुत ही ज़रूरी है। आप कहीं जाओ बिना फेस कवर किए जाना पॉसिबल ही नहीं है, मत जाया करिए। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात, ये गॉगल्स इसको लगाना बहुत ज़रूरी है, आँखों के लिए सेफ। चैन बंद कर दो, चलो चलो अब हम रेडी हैं।
और हम लोग रास्ते में रुककर इडली और डोसा खा रहे थे। काफ़ी ज़्यादा भूख लग गई, बहुत दिन बाद निकले हैं। और फ्रेंड ये अपने बचपन की दुकान में लेके आए हैं, जहाँ पर ये बचपन में खूब आया करते थे साइकिल से। <laughs> You know school जब आते थे तो खाने आते थे हॉट डॉग, और हॉट डॉग नहीं था बेचारे, तो हम लोग बर्गर ही खाए मजबूरी में। इनको नहीं पसंद था, बट मैंने बोला कोई नहीं, आप नहीं खाओगे तो मैं वसूल कर लेती हूँ, मुझे भूख लगी थी, कोई बात नहीं, आपकी बचपन की दुकान है तो मैं याद ताज़ा कर देती हूँ बर्गर खा के। और ये मुझे काफ़ी देर से देख रहे थे, फिर मजबूरी में बर्गर ही खाए, क्या करें, भूख तो उन्हें भी लगी थी, खा लेते हैं फिर घर जाके खाना खाएंगे। आहा।
और फ्रेंड अब मैं घर पहुंच चुकी हूँ और मैंने मम्मी पापा के लिए खाना बनाया, रोटी बनाई। आज निमंत्रण था हमारे बगल में, तो पापा गए थे लेकिन खाए नहीं है खाना, तो मैंने उनके लिए रोटी बनाई और बोले कि रोटी बना दो और ऐसे ही हम लोग खा लेंगे। तो रोटी और घी में खा लिए पापा मम्मी। तो फ्रेंड हम लोग आ गए और मैं नीचे से किचन से काम कर कर और अपने कमरे में आ गई फ्रेंड। तो फ्रेंड आप लोगों को रामबन का ब्लॉग कैसा लगा? और फ्रेंड एक बात और है, मैंने जो ब्लैक कलर का ब्रेसलेट लिया था ना, मैंने दिखाया था मोतियों वाला, बहुत खूबसूरत था फ्रेंड। <laughs> वो गिर गया, मालूम गिर गया या फिर खो गया, क्या कहें, मुझे लग रहा है कि वो गिरा। हाँ हाँ कंफर्म है गिर गया था, क्योंकि जब मैं गाड़ी में थी ना तब वो मेरे हाथों में था, मैंने वीडियो देखा और आते समय कहीं पे गिर गया वो फ्रेंड। तो मैंने पहन लिया था, बहुत प्यारा लग रहा था, तो गिर गया। कोई नहीं, नेक्स्ट बार फिर ला लूँगी, बहुत प्यारा था। तो फ्रेंड अगर आप लोग जब सतना कभी आओ तो रामबन एक बार ज़रूर घूमना। और इसमें न्यू ईयर पे और फेस्टिवल में ऐसे लगते रहते हैं यहाँ पे। मतलब ये कोई भी त्यौहार हो तो वहाँ मेला लगता है, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन आप आओ तो ठंड के मौसम में आना तो आपको ग्रीन ग्रीन देखने को मिलेगा। यदि आप गर्मी के मौसम में आओगे तो आपको वो पतझड़ वाला येलो येलो पत्तियाँ दिखेंगी, you know, आप लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। तो आप लोग हमेशा ठंड में आना, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ज़्यादा। तो फ्रेंड, आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।